तो बर्कुर्दार हो जाए तैयार क्योंकि तैयार है जनता दर्बार ये वो दर्बार है जहां नेता पेश करते हैं अपना रिपोर्ड कार्ड ये वो दर्बार है जहां जनता नेता के कामकाज का उनके वादों का और दावों का करती है हिसाब किताब प्रवासाक्षी नेट्वर्क में आप सबका स्वागत करता हूं और इस वक्त हम चंता दर्वार में मौदूद हैं जहां पर हम चंता से मिलकर उनकी मन की बात जानेंगे कि आखिर सरकार किस तरही की बनाना चाहते हैं और सरकार आकर बनाना चाहते हैं क्यों और क्या उसकी वजय रही है हमारे साथ कुछ व्यापारी है कुछ शुडेंट्स भी हैं कुछ वरिष्ट इसमें वक्ति भी मौदूद है इनसे हम उचेंगे आखिर जो सरकार उत्तर प्रदेश से बन रही है किसकी और क्यों एक साइट स तो सरकार उस्से काम लेकर किया कुछ अपक गिरा हैं वह कुछieron काम किया तो हैंने दूसरे काम को अपना काम बताधला के लिए और कोई कॉछ काम तो हैं नहीं सिख्या वालों को वह उनकी जाक्री चाक्री से लिए उन्होंने कर बैठा तो स्रकार आपकी बदले आज elles अच किके हैं अच्छी सरकार की हैं वहीं होने चाहिए अभी आपके साथ सच्छायोगी में बताया 7 grow ने कि अच्छी सचसर का नुрист मैं लढय जंगा नहीं होता है और बाता है कोई बता देगे नहीं होता है सि était自己 सरकार में और कि सुब बनाना चाहते हैं और अगर हम बात करें बीजे मीसार के लड़ाइद ही सरकार में किस हद तक रुका है कि कोई जाच नहीं न कोई परतार न कोई अदालत कानून से विश्वासी उड़ गया सीधे ही फैसला योगी जी कर देते हैं तो इसमें बताइए कहां पर रह गया है योगी जी का कि गुंडाराज कतम हो गया क्या कतम हो गया महगाई दुगनी कर दी हुए आमदनियादी हो ग सब्सक्राइब करें अगर बात करें तो क्या लगता है क्या प्रदेश की सरकार है बनाए हुए कि नहीं है यहाँ कि सरकार है बनाए हुए बाहय चारे की बात कर रहते हैं काफित की सरकार बाईचारे को बरकरा रखिय हृए नहीं लगता है वानम मतलब कैसे कह सकते हैं क्यों है जगा जगा आप लडाई करवा रहे हो हापस मैं से ठाकुरुबात करा रहे हो हिंदू पंदित बनवाया है तो जाहरे पंदितों का फेवर कर रहे हैं आप कह रहे हैं कि लडाई करवाई सारे पंदित चड़े हुए जूड वह अगर बात करें तो आप किस तरी की सरकार अगर चाहते हैं कि है जो सरकार बने उसमें क्या खासियत क्या खूब यह उनी चाहिए सरकार डवलेप्मेंट पे जहान दें ना कि जाती बात पर हमारे भाई एक और मौझजव है डवलेप्मे आ किसे से तोलना करना को हमको सुरिफ यह चाहिए कि जो भी सरकार माैंगाई क्लिए ना कि जातिवाद़ व्यूदी चलेगा । भारत चलेगा तो सिक्षा भी चलेगा महेंगाई कम होनी चाहिए आए जादा होने चाहिए लोगों की लोग परिशान है बताई यह बहुत यह बेसिक चीजे हैं जो कि लोग को चाहिए होता है अगर हम बात करें कि बीजेपी ने क्या एजुकेशन को लेकर क्या कुछ कि आप कि ले नहीं कर रहे हैं मैं जो के जुझ हर रहा हूं यह ँच्छी जूए समाज को देख के चेले में समाज को सब कौम रहा कre चले वो Sरकार हमको चाहिए जैने चैहिए कि इनकम मेंquinho食 नहीं नहीं है इजूकेशन का बात करें एजूकेशन को लेकर क्या आपकी अपनी राय का हाल है कि करोना काल में सबी नहीं देखा, कि कमाई कुछ नहीं थी, फीस में कहीं गreूं इजरा से भी माफी नहीं हुई है。 फीस मेरे अलखनों तो कोई जिछन सथान नया बना नहीं है और फीस इतनी महेंगी होती जा रही है कि आम आदमी कमाई कम है फीस हम लोग तो सिब बच्चों के पढ़ाने में ही परिसान है बच्चों की फीस अधा करते करते तक गए हैं लगाता हमको लगा साथ सरकार ने कुछ रहात देगी करोना काल में कम से कम बच्चे घर पे पढ़ हो रही हैं कुछ तो माफ करना चाहिए था स्कूल का सब पच्चरा होगा फीस की माफ नहीं हुआ पूरा पूरा साल बच्चों की फीस देनी पढ़ी और हम घर में बच्चे ओन लाइन चोटे बच्चे से क्या पढ़ते हैं किसी भी परकार की कोई छूट नहीं दिलाए गई किसी परकार का कोई नया सिच्छा सथान खोला नहीं गया तो मुझे तो लगता है बिल्कुल चौपड वरस्ता है इसमें देखी कोई दो राय नहीं है कि कोविट में ही एड्यूकेशन तो फूरी तरह की से द्वस्त हुआ हुआ है जो छोटे व्यापारी है छोटे कर्मचारी उनकी भी बुरी तहसे हार हुई है और अगर हम बात करें सरकार क्यों लेकर प्रदेश की सरकार है तमाम अब इस चुनाओं के समय चल रहा है प्रत्याशी मैदान मोतरे हुए है आपके छेत्र से कौन किस यह कौँ सा मैं पहरे जाना चाहूंगा विधान सभा को सा लगता है यह सरुद्य नगर विधान सभा की बात करें तो इसमें किस प्रत्याशी को आप निकालना चाहेंगे क्यों समाजबादी डवलप की बात करती है हमारे आसपास जहां मैं रह रहा हूं सवरुद्य नगर में लोग बंदू हस्पिताल समाजबादी पार्टी मनाया सिच्छर सास्थान की करें तो राम मनोहर लोहिया ला कालेज मनाया किरिकट इस्टेडियम मनाया इतना कुछ विकास कि अब में और भी कही नाम है में मेधानता होस्पितल बनाया और कई काम किये मेट्रो स्टेशन मनाया आप कि पर्तियाश्री को यहां से चुनाइज जदाएंगे और क्यों बजेपी समझ में आते बागे सबस्माज में नहीं आता कि आप से वाइसमें लुदम है हर सरकार में महीं चांव काम कहतें हैं हैं इसके यहां Stay पाई दिए काम निजेर में क्या काम तो मैं नहीं समस्क्त कर घा तो क्या कम कर दो आप अगर प्रत्याशी किसी चुकि हर पार्टी से प्रत्याशी चुनाओं में खड़े हैं तो किस प्रत्याशी को वोट देंगे और क्यों वोट हम देंगे प्रत्याशी को जो पढ़ा लिखा प्रत्याशी हो जो अच्छा प्रत्याशी हो जो छेतर में काम करें हम गरीब जन कि यहां पर आप लोग विवादित हो एक दूसरे जगड़ा करें हमारा सिम्मत इतना है कि आपके मन की जो विचार है वो जानना चाह रहे तो उसी पूछ रहे थे कि इन्हों ने स्वारति सिंग का जो है बता रहे हैं यहां की सगलिया बता जेंively कि है वो किसी को देखने नहीं जाती जहां इनके ब्रादरी के होते हैं वहां जाती है यह या फिर घाटन करने आते बीर बार की शुक्रियाबाद करने के लिए हमसे तो यह प्रभासाक्षी में छोटे से जंता दरवार में कुल मिलाकर बीजेपी का जो परड़ा है वो काफी अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को